हेलो स्टूडेंट कैसे हैं आप सब होप यू और दूइंग वेरी गुड इन फाइंट सो विलकॉम बाक टो चानल इस साइट प्यांगा खना यौ बाइलोजी एजुकेटर इस्टूडेंट जैसा कि हमने आपके साथ प्रॉमिस किया था और लगता हम आपके लिए ओलंपिया सब्सक्राइब को दीजें हमने सिल्वर जोन के इंटुडाक्शन में भी आपको पूरी डीटेल बताई थी कि कौन-कौन से ओलंपियाट सोते हैं सिल्वर जोन के अंडर में सो आज हम उसका सबसे पहला डाट इस्टिम इनोवेशन ओलंपियाट लेके आए हैं इस्टूरिं उसको सब्सक्राइब की जिससे आपको लगता नोटिफिकेशन मिनेंगे और न्यू ओलंपियाट के लिए ठीक है स्टूरेंट सो स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो सबसे पहले इस्टेम इनोवेशन ओलंपियाट क्या होता है ठीक है जैसा कि बच्छों आप नाम देख इसका स्टेम को मतलब इस साइंस टेकनिलोजी एंजिनियरिंग औं माथमाटिक्स ठीक है मतलब यह उसकी लिए उलंपियाट कंड़क किया जाते हैं तो यह जो लंपियाट है वहारे क्लास थर्ट से लेखे क्लास टेन तक के स्टूरेंट दे सकते हैं तो अगर हम बात करें क इसके date कब होती है तो two dates निकाली जाती है means आप इसको online भी दे सकते हैं offline भी दे सकते हैं ठीक है इनके two dates school के जरिये इनके two dates आनवली निकाली जाती है हर एक date में वानिसी बाते दो रेट है तो हर एक date में अलग Olympiad paper का set आता है हर एक winner को एक ही award मिलेगा जैसे कि हमने आप कुछ relate कर सकते हूँ SOF से ठीक तो बच्चों यह जो आपका Olympiad है वह किसमे specialized है science, technology, engineering and mathematics ठीक है तो इतने कीजे आप से उसमें पूछी जाती है clear अब बात करते हैं कि इसका aim क्या है सब्सक्राइब क्या होता है कि यह हमारे थर्ड से लेके class हमारे 10 तक के student क्योंकि दे सकते हैं इलेवन क्लास से बच्चे क्या करते हैं competition के तयारी स्टार्ट करते हैं या 11 से उनका कह सकते हैं उनको यह पता चलने लगता है कि हमें किस field में जाना है इसका aim यह है कि हमारे यूथ को train करना क्योंकि वह किवाल एक अपने स्कूल लेवल पर अपने क्लासमेट से जो एक कॉमपटीट कर रहे होते हो ने होती छोटी एज से यह पता चल जाना चाहिए कि हमें कैसे कॉमपटीशन में पार्ट लेना होता है जो काम हम 12 के बात करती है वह हमारे छोटे क्लास से स्टार्ट हो जाता है चीक है सब्सक्राइब कर दो आपने ही एज ग्रूप के लोगों के साथ के सात में वह इंटरनाशनल लवल पर कॉमपटीट करते है ना इस्टिप का जो कांसेप्ट है वो प्रामरली हेल्प करता है चिर्डरन को डवलप न्यू वाइस ऑफ थेंकिंग बाइप प्रमोटिंग क्यूरसिटी आड अनलेसिट आप जब छोटी क्लास से किसी कॉंपटेशन लेवल में बैठते होना तो आपके अंदर एक क्यूरसिटी आती है आपको एक अनलाइस करने के पावर डवलप होती है ठीक है आपने देखा होगा कि जब आप छोटे थे तो एक कोई भी चीजों को जब आप पढ़ते थे तो उसे हम ज्यादा तर याद करने की कोशिश करते थे लेकिन जब हम इस तरके के कॉंपटेशन पेपर को दे यह लांपियार पेपर कंड़ा किये जाते हैं ठीक है एंड़ थर्ड एम इस टेकिंग दो ग्लोबल चालेंज अट यंग एज आप एक ग्लोबल चालेंग को एक बहुत ही छोटी एज से लेना स्टार्ट करते हो कि चाल्ड स्टार्ड विक्टूरियस इन एवरे स्वेर आप आप एक सिर्फ अपने पढ़ाई ही नहीं बलकि आप अपने केरियर पात्मी में हर जगह पे आप क्या कर सकते हो एक जीत हासल कर सकते हो और बहुत ही अच्छा एक नाम बना सकते हो ठीक है सो इस तरके के Olympiad paper को देना मेरे असाब से हर एक student के लिए बहुत ही जाता है important है जो चीज़े आप आगे जाके देते हो उस समय पर क्या होता है student बहुत nervous होते हैं कि हम कैसे competition के नाम से ही डरते हैं सो वो जो एक आपके अंदर phobia होता है वो एक बहुत ही छोटी एच से ही खतम होने लगता है फिर अगर हम बात करते हैं इस exam के date की तो student जैसा हमने बता है कि offline mode में भी होता है और ये online mode पे भी होते हैं सो offline mode की dates examination आप देख लेजे last date of registration 31 August 2022 आपका ये आने वाला और first date of examination है 24-11-2022 और second date टो लंप्यार की क्या है 19-12 that is December ठीक है last date of registration आपकी August में है 31st August इस लिए आप उसको दिहान से paper को paper के form को बना start कर दीचे ठीक है अब हम बात करते हैं online mode के लिए तो online mode में आपका जो first date exam की आपके सामने screen में है 2011-2022 and second date है आपकी 25-12-2022 last date of registration again is of 31 August 2022 में paper की last date like आपके registration की last date है not paper even last date of registration ठीक है तो अगर structure of Olympiad की बात करें तो student यह आपका conduct होता है two stages में ठीक है national stage first stage होती है national stage जो first stage है वहाँ पर student compete करता है अपने home country से ठीक है वहाँ पर compete करते हो आप so they will qualify for the stage 2 वो stage 2 के लिए तभी qualify होगा only after scoring की cut-off marks of 75% जो आपको 75% cut-off marks आएगा तब आप stage 2 के लिए क्या करोगे qualify कर पाऊगे ठीक है so the first is the national stage बताई गई है the next is second stage which is known as the international stage तो international state में क्या करते हो कि आप अपनी home country के साथ other country के साथ भी compete कर रहे होते हो ठीक है जहां पर top 100 winners top 100 winners scoring more than 75% in stage 1 from every class of each country वो लेता है stage 2 में पार ठीक है तो 100 winners जिसका more than 75% in marks मता उसका जो होता है percentage होता है stage 1 में हर एक class का वो लेता है आपका stage 2 में पार्ट लेता है फिर भात करते हैं stage 1 यह stage को examination के तो student यह जो आपका exam होता है वो आपके स्कूल में होता है आपके आपके school hours में होता है, आपके schools में होता है, school opt कर सकता है, offline, online या hybrid mode of examination, ये school opt कर सकता है, अगर हम बात करते हैं, इसके question paper कैसा है, कि negative marking है नहीं है, so बच्चों यहाँ पे different question paper होते हैं, हर एक class के, ये बिलकुल genuinency बात है, हर एक question आपका कैसा हता है, objective type like multiple choice के questions होते हैं, ठीक है, no negative marking, wrong answers के लिए कोई भी negative marking नहीं होती है, ठीक है, फिर अगर हम बात करते हैं, आपके test paper की, तो student class 3, 2, 5, मतब आपके third से लेके fifth तक के जो class के student होंगे, उनमें total questions होंगे 35, और जो time period है, वो है 40 minute का paper होता है, ठीक है, pathist question, 35 question, और 40 minute का paper होता है, 6th to 10th student के लिए 40 questions होते हैं, और duration 50 minute, question बढ़ गया, 5 question बढ़ गया, और timing भी आपका 10 minute और add हो गया, ठीक है, so 50 minute का paper होता है, तो बचो offline examination दे रहे हो, आप online examination दे रहे हो, बहुत बच्चे हो सकता है, पहली बार इस देकी का online अगर examination दे रहे होते हैं, so सारा instruction उनको online प्रोवाइड होता है, offline examination में आपको सारी चीजे, detail of the everything, वो जो टेस्ट आपको conducted होगा, वो आपको भेज़ जाएगा with the question paper के साथ, आपको बताया जाएगा, ठीक है, so उसकी कोई टेंशन नेने की बाद नहीं है, अब बात करते हैं about the slavers, so student silver zone international जो आपका एक STEM innovation ओलाम प्यार पेपर है, इसका slavers क्या होगा, obviously science, technology, engineering और mathematics से बना होगा, ठीक है, आप देखे, STEM education का जो application, that is STEM education and application of technology, क्यों लाइक ये जो भी slavers आ रहा है, ये paper क्यों हो रहा है, because to empower every student, ठीक है, हर एक बच्चे के अंदर ये एक talent आ जाए, जो use their creativity, वो अपने creativity को use करें, उस creativity को use करके उसके अंदर एक problem को solve करने की skill develop हो जाए, ठीक है, बहुत बहुत है, student जो हम पढ़ रही होते हैं, छोटी classes में होते हैं, तो चीजों को याद करना हमें पढ़ता है, उस चीजों को पढ़ने के लिए, आपकी analytical power को, जिसके वज़े से आपके अंदर problem को solve करने की skill बहुत अच्छे से develop होते हैं, ये creativity आपके अंदर develop होती है, ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं, science, जो इसमें science आती है, ठीक है, maths आती है, इन सब का individual role किया है, तो science एक important discipline होता है, STEM education का, बहुत important part होता है, क्या काम कर रहा होता है, it help us to become innovative and better at the research and the critical thinking, which is one of the prime goal of the STEM education, student ये क्योंकि एक बहुत important discipline है, like एक बहुत important part is STEM education का, ये आपको innovative बनाने में help करता है, आपकी सोच को और चाहता है, innovative, ठीक है, it teaches us whatever physical world made up of and how does it work, कि हमारा जो physical world है, वो किससे बना है और वो कैसे काम कर रहा है, जो भी आप देख रहे हो अपने आसपास, वो किससे बन रहा है, कैसे काम कर रहा है, ये सारी चीज़े आप समझते हो, ठीक है, you also need to understand the chemical composition of the material, कि कोई भी चीज है, वो किससे बनी है, उसका chemical composition क्या है, ठीक है, for example, अगर हमने ये pen लेके बैटे है, तो वो किससे बना है, क्या chemical composition है, like everything, आपको जानना, एक chemical level पे, ठीक है, आपको पूरे एक science level पे सारी चीज़ों के knowledge होती है, so science is essential to understand the living, ठीक है, material and the physical world, आपकी living चीज़ों को, materialistic चीज़ों को, physical world को understand कनाना, ये science का काम है, and develop the skills of the collaboration, research, critical inquiry, experimentation, exploration and the discovery, ये चीज़ के skill आपके इंदर क्या करता है, student develop करता है, ठीक है, so science एक बहुत ही important part है, stiff education का, और even हम सब की daily life के लिए भी, ठीक, so next हम बात कहते हैं, technology and engineering जो उसका एक part है, ये use होते है, every sphere of human life, हमारे daily के आप काम देख रहे हो न, so कहीं न कहीं महाँ पे technology यूज़ की गई है, कहीं पे महाँ पे engineering यूज़ की गई है, ठीक है, जो काम हम कर रहे होते हैं, हमारे काम को, daily के काम को असान बनाने के लिए technology आई है, ठीक है, so ये पढ़ाई आप starting से कर रहे होते हो, उसके बारे में starting से जान रहे होते हो, आजकल का time क्या है, internet का time है, हमें messages दूर बेजने होते हैं, हम email को use करते हैं, ये सारी चीसे क्या है, technology के वज़े से, engineering के वज़े से, so the coding, coding is the backbone है, आजकल के technology और engineering के लिए, ठीक है student, so इस दिए ये एक important हिस्सा माना जाता है, tip का, next अब हम बात करते हैं, mathematics की, so mathematics can be considered as the fundamental language of the universe, ठीक है, जिसके applications है, so ये बहुत ही fundamental language है, हो सकता है, बहुत student को tough लगती हो, लेकिन student ये एक fundamental language होती है, math एक objective है, जो आपको एक foundation देती है, experiment के लिए, practical के लिए, जो की आपका main objective है, clear student, so maths भी एक बहुत important part है, आपके STEM के, जो ओलाम्पियार है, उसका भी बहुत important हिस्सा है, clear, so अब आपात करते हैं, class 3 से जो ये exam होते हैं, उनका syllabus क्या आता है, student ये syllabus का आपको जो दिया गया है, आप जिस भी class के student इसे देख रहे हैं, या किसी और को recommend करना चाहते हैं, particular classes के लिए, तो आप सारा syllabus का अच्छे से रेखिए, ठीक है, so science, technology, engineering, mathematics में क्या आता है, science में understanding motion, force, impact, जो आपके syllabus में हैं, उसी से पूछा जाता है, और क्यों कि आप competition में जब आप बैठते हो, तो आपको थोड़ा एक advanced level भी पढ़ना होता है, ठीक है, वो कैसे तैयारी करनी है, क्या-क्या पढ़ना इसके अंदर में, क्या-क् चीज़े आपको एक एक करके हमारे वीजियो में मिरेंगी, clear student, so technology, engineering में आपकी information technology, introduction to hardware, software, आप syllabus को प्लीज देख सकते हैं, mathematics में exploring number, splitting number, ये सारी चीज़े पूछी जाती है, clear, तो ये है हमारे class third के student के लिए syllabus, class fourth, आप अच्छे से देख लेजे, although आपको यहाँ पे सारा को description box में भी मिल जाएगा, तो science में force and the application, kingdom of plant and animal and so many things, technology, engineering में, information technology के बारे में and so many things, mathematics में working with number, dividing a whole, ये सारी चीज़े पूछी जाती है, okay, so ये है आपके class fourth का syllabus, आप इसे प्लीज अच्छे से रेख लेजे, और आप screenshot पे ले सकते हैं, flavors for class 5, science में workforce and energy, simple machine, light and so many things, technology, engineering में आपको पूछा जाते, information technology में computer, fundamental, window OS, ये सारी चीज़े पूछी जाती है, ठीक है, mathematics में आप देख रहे हैं, handling data, understanding fraction, ये सारी चीज़े पूछी जाती है, ठीक है, flavors for class 6, science में everyday science, story of movement, जो आपके flavors में है, technology engineering में आपको पूछा जाता है, coding, introduction of coding, ये सारी चीज़े, ठीक है, blood relation, ये सारी चीज़े पूछी जाती है, mathematics में number and its operation and so on, ठीक है, आप देख सकते हैं, screen में आपके सामने है, flavors class 6 का, flavors for class 7, science में क्या पूछा जाता है, light and its interaction with object, current and its effect and so many things, technology and engineering में student पूछा जाता है, आपको coding के बारे में पूछा जाता है, fun with function, ठीक है, and understanding area, ये सारी चीज़े पूछी जाती है, mathematics में number system, algebra and so many things, ठीक है, तो आप इसको class 7 के student, जो भी slavers है, उसे आप देख लीजे, screen shot ले सकते हैं, otherwise आपको description box में भी मिल जाएगा, slavers for class 8, science में, some important physical, quantities, natural phenomena, ठीक है, ये सारी चीज़े, technology and engineering में student आपके पास AI, introduction to AI, history, ठीक है, history of AI होगे आपका, application of AI and so many things, maths में आपका rational number, algebra and so many things, ठीक है, class 9 में, science में chemical composition of a physical world and so many things, technology, engineering में आपका, akin AI, introduction to AI, mathematics में, rational number, algebra, linear equation and so on, ठीक है, class 10 के लिए, science में chemical element, property, life process, ठीक है, and so on, technology, engineering में आपका AI, foundational concept, ठीक है, और आपका logical sequence and so on, mathematics में, real number, number series, polynomial, geometry and so on, ठीक है, so जिस भी student, जिस class के हैं, जो देख रहे हैं, अपने syllabus को आप अच्छे से देख लीजे, screenshot ले लीजे, otherwise आपको वो description box में भी मिल जाएगा, ठीक है, अब हम बात करते हैं, marking schemes की, तो class, third से class fifth तक के जो student है, जिन में 35 questions जो आते हैं, उनके number of questions किस तेके से वो segregated है, तो देखे, science में आता है, आपका number of questions आते हैं, 10, ठीक है, science में number of questions कितने हैं, 10, हर एक question आपका 2.75 marks का होता है, ठीक है, technology engineering में student number of questions होते हैं, 15, marks हरी question का होता है, 3, और यह हो गया total marks आपके पास, 45, ठीक, mathematics में अगर हम बात करें, तो total number of questions होते हैं, 10, marks होता है, 2.75 each question, और total marks हो गया 27.5, ठीक है, so total marks हो गया आपका, कितना, 100, और number of questions कितने हो गया, 35, ठीक है, so total number of questions 35, और total marks हो गया 100, कैसे segregated है, यह आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, अब बात करते हैं, class 6 to class 10 की, जहां पे total number of questions होते हैं, 40, कैसे segregated है, science में आते हैं, 12 questions, marks कितने हैं, उनके हारी question के 2 marks, total marks हो गया 24, ठीक है, technology and engineering में होते हैं, number of questions 16, marks होते हैं, 3.25 हारे question, और total marks होता है, 52, ठीक है, mathmatic में होते हैं, number of questions 12, marks होता है, आपका 2, हारे question को total marks होगा 24, ठीक है, तो total number of questions, अगर आप calculate करोगे, तो हो गया 40, और total marks कितने हो गया 100, तो total number of question 40, और total marks कितना आएगा, 100 marks का paper, clear? तो class 6 to class 10, total number of questions होते हैं, 40, total marks होते हैं, 100, कैसे कैसे science, technology और mathematics डिवाइट किया गया है, यह आप देख सकते हो, ठीक है? अब हम बात करते हैं, rank की, तो rank आते हैं आपकी class rank, national rank, international rank को निकाला जाता है, जहां पे class rank में, include all the student from all the section, division of the same class, of the same school, same class, same school के, जितने student हैं, ठीक है, from all the section, वहाँ से निकाली जाती है, class rank, national rank में, आपकी home country से, of the same class में, जो student है, वहाँ से निकाली जाती है, national rank, और international rank में निकाली जाती है, all the student from the India and the abroad of the same class, ठीक है, जहां पे आप stage 2 में निकालते हो, clear, नेक्श आता है, बच्चों, prizes के बारे में, तो prizes for the stage 1 and stage 2 will be awarded together, ठीक है, एक साथ, किसके बेस पे, on the result of the stage 1 examination, stage 1 के, result के बेसे से पे, ठीक है, so prizes for the stage 1 and stage 2, एक साथ award के जाता है, जो बेस किसमें होता है, result of the stage 1 examination, ठीक है student, अब बात करते हैं, rank, number, stage 1 के, stage 2 के, क्या-क्या मिलता है stage 1 में, ठीक है, क्या-क्या awards मिलते हैं, यह सारी बात है student, तो certificates के बारे में, अगर हम बात करें, तो all the participants, stage 1 में, आपको certificate, medal, और एक आपको analysis report card भी मिलता है, जैसे कि मैं सौफ में हम बात करते थे, ठीक है, तो यहाँ पर certificate है, वो मिलता है, all the participants will be awarded, participation certificate हर एक को मिलता है, जहाँ पर reflect होता है, उनका class, zone, Olympiad rank and mark, सब कुछ उसमें mention होता है, ठीक है, दूसरा आपको क्या मिलता है, medals मिलते है, class topper, first, second and third rank holder, हर एक class के, हर एक school के, उनको क्या मिलता है, medal of excellence मिलता है, ठीक है, यहाँ पर provided at the top, पर कितना obtain करना थी, at least 50% marks, ठीक, साथे साथ आपको, क्या मिलता है, बच्चों आपको यहाँ पर मिलता है, question wise performance analyze report, analysis को report होती है, वो भी आपको मिलती है, ठीक है, तो हर एक student को यह भी provide की जाती है, जहाँ पर detail analysis होता है, कि student exam में कैसा attempt किया, यह बताया जाता है, ठीक, के answers को analyze किया जाते है, कि आपने कैसा answer किया है, ठीक है, जिसके वज़े से आप समझ सकते हो अपनी strength, जिस area में आपके अच्छी पकड़ है, जिस area में आपने अच्छा काम नहीं किया, वो सारी चीज़े आपको इस report में पता चलती है, ठीक है, जहाँ पर आपको improvement की जरवत ह है, ठीक है, एस सारे बातें आपको इस analyze report card में पता चल जाती है, ठीक है, जो भी performance analyze report card दी जाती है, उसमें आपको ये बातें पता चलती है, clear, so अब हम बात करते हैं, stage 2 में क्या-क्या मिलता है, तो student stage 2 में आपको certificate तो मिले गई, ठीक, तो all the participants will be awarded participation certification certification उनको दिया जाता है, जहां पर अकेन reflect होता हूं का class, zonal, olympiard rank और marks को बताया जाता है. Next होता है first price, second price, third price, यह सब कैसे distributed होते हैं, तो first international olympiard rank holder जो होता है, उसे मिलता है cash price 25,000 रुपे. तो अगर first international olympiard rank holder हो, तो हर एक class के in each classes में आपको वो क्या वोट के जाता है? 25,000 रुपे है, second price होता है, second rank holder को मिलता है 20,000 रुपीस, और third price क्या होता है, 15,000 रुपीस मिलते हैं, चीक है? So fourth से tenth price, क्या मिलता है उनको? तो fourth जो tenth international olympiard जो rank holders होते हैं, उनको मिलता है medal of excellence मिलता है, चीक है? और 11 से 500 तक में क्या मिलता है rank holders को? awarded the topper achievement certificate मिलता है, clear student? तो ये बहत आपको समझ में कि stage 1 में, stage 2 में क्या क्या चीज़े आपको मिलती हैं? So last week, thank you, thank you students so much. लगतार हमारे चैनल में आप बने रहे हैं, आप aware होते रहेंगे कि कितने टाइप के Olympiards आप दे सकते हो, ठीक है? आप recommend कर सकते हो, तो ये वीडियो student के लिए भी है, और ये वीडियो उनके parents के लिए भी है, relatives के लिए, जहाँ पे हर एक को ये बास समझ में आ जाएगे, कि कि किस तरीके के Olympiard papers होते हैं? आगे आने वाले वीडियो में हम आपके साथ papers को भी कैसे solve करना है, ये और चीज़े जितनी related Olympiard के वो सब discuss करेंगे, चीक है? So lastly, thank you, thank you so much.